नमस्कार दोस्तों, हिन्दी व्याकरण की नेक्स्ट क्लास आज हमारी रहेगी padabandh के बारे में। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है दोस्तों? padabandh। padabandh आज हम यहां पर देखेंगे और ये वीडियो देखने के बाद चाहे कैसा भी क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ जाए, आपका कभी भी क्वेश्चन padabandh का गलत नहीं होगा दोस्तों, इतना मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। आप अंत तक मेरे साथ ये वीडियो देखते रहे। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman Online Classes पर। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मित्रों आपसे अनुरोध है इस वीडियो को लाइक और अपने सभी मित्रों के पास शेयर जरूर कर देना। चलते हैं दोस्तों, देखते हैं होता क्या है padabandh। शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि हम बात तो कर रहे हैं padabandh की, लेकिन पद क्या है, बंध क्या है? पद तो देखिए, पद क्या होता है। पद की परिभाषा यहां पे लिखी गई है, वाक्य में प्रयुक्त होने वाले शब्द ही पद कहलाते हैं। यहां पे एक वाक्य दिया गया है, राम का पुत्र राम वन गया, राम का सॉरी दशरथ का पुत्र राम वन गया। तो यहां पे जो शब्द है दशरथ, पुत्र, राम, वन, गया, ये सभी क्या है मित्रों? पद ही है। समझ गए? पद तो आपको समझ में आ गया। अब पद को बांधना है। जब पद को हम बांध देंगे ना दोस्तों, तो समझ लो आपका padabandh टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब देखिए यहां पे padabandh की परिभाषा, जब दो या दो से अधिक पद नियत क्रम और निश्चित अर्थ में किसी पद का कार्य करते हैं तो उन्हें padabandh कहते हैं, अथवा किन्हीं पदों के योग, किन्हीं पदों के योग से बने वाक्यांश को जो एक ही पद का कार्य करता है padabandh कहते हैं। मित्रों ध्यान से सुनना, एक लाइन के अंदर padabandh समझ जाओगे। padabandh के अंदर आपको पद मिल सकते हैं तीन, चार, पांच, छह, आठ, दस, बारह, पंद्रह, कितने भी, लेकिन ये सभी एक जो अंतिम होगा उसके पीछे क्या रहेंगे? संयुक्त रहेंगे, उसे जुड़े हुए होंगे। और जो ये पद होते हैं ना, एक से अधिक पद मिलकर काम एक ही पद का करे, किसका करे? एक ही पद का अगर काम करे सभी पद मिलकर, तो वो ही आपका padabandh होगा। उदाहरण यही रखेंगे, इसी से समझेंगे हम। देखिए दोस्तों, यहां पे देखिए दशरथ का पुत्र राम, यहां पे आपको डैश लगा दिया राम के नीचे और पूछ लिया padabandh है कौन सा है। ये तो प्रकारों की बात हो गई, लेकिन यहां पे अगर इतना लंबा आपके अंडरलाइन करके आ गया कि दशरथ का पुत्र राम, अब बात तो राम की ही हो रही है, राम का ही यह padabandh है, राम के पीछे ही यह जुड़ा हुआ है ना, बाकी तो दशरथ का पुत्र राम जुड़ा हुआ इसके साथ है, तो यह आपका क्या हो गया, एक padabandh हो गया दोस्तों। शायद सभी को padabandh समझ में आ गया होगा। padabandh के अंदर शब्द अनेक हो सकते हैं, लेकिन उन शब्दों का padabandh एक ही होगा दोस्तों, यह आपको याद रखनी है।
अब दोस्तों क्वेश्चन कैसे आता है, बात यहां पर आती है। क्वेश्चन एग्जाम के अंदर जो भी आएगा मित्रों आपके सामने, उसके अंदर आपको करना क्या है, पदबंध के प्रकार बताना है। सीधा क्वेश्चन आता है, उदाहरण दिया हुआ रहता है। जैसे इसी उदाहरण पर अगर हम लें तो कैसे आएगा, यहां पे होगा कि राम के नीचे आपको अंडरलाइन मिलेगी, रेखांकित किया हुआ मिलेगा और पूछेगा कि यह आएगा दशरथ का पुत्र राम वन गया, रेखांकित पदबंध है, रेखांकित में कौन सा पदबंध है, और नीचे पदबंध के प्रकार आ जाएंगे। तो दोस्तों उदाहरण आपके सामने है, ये एक बार देख लें, आगे हम देखते हैं। यहां पे देखिए दोस्तों, यहां पे क्या लिखा हुआ है, लड़की अत्यंत सुंदर, विदुषी व सकुश व कुशल है, तो ये क्या है, पदबंध हो गया। नदी कलकल करती हुई बह रही है, बह रही है, ये एक पदबंध हो गया दोस्तों। इसी प्रकार यहां पे देखिए दोस्तों, ये चीजें याद रखनी है। इस प्रकार रचना की दृष्टि से पदबंध की तीन बातें आवश्यक है। कौन कौन सी, इसमें एक से अधिक पद होते हैं। मैंने बताया था पदबंध के अंदर एक से अधिक पद होते हैं, एक से अधिक शब्द होते हैं दोस्तों। यह पद आपस में इस तरह जुड़े होते हैं कि उनसे एक इकाई बन जाती है। आपस में दशरथ का पुत्र राम आपस में जुड़े हुए हैं, एक इकाई, एक ही padabandh बना है, एक ही शब्द का अर्थ प्रकट हो रहा है उससे दोस्तों। पदबंध किसी वाक्य का अंश होता है, स्वयं वाक्य नहीं होता है। यह बात आपको याद रखनी है दोस्तों। बहुत सारे साथी बोलते हैं, मैंने पहले भी देखा है, बहुत सारे जो मैंने पोस्टें की उन पे देखा है कि ये बोलते हैं कि जो पदबंध होता है वाक्य होता है। वाक्य नहीं होता है मित्रों, वाक्य का कुछ हिस्सा ही होता है। जो हिस्सा होता है उसके अंदर पद दो तीन चार हो सकते हैं, लेकिन उन दो तीन चार पदों का पदबंध एक ही होता है दोस्तों। अब निष्कर्ष क्या निकला ये देखिए, इससे आपको सब समझ में आ जाएगा। जब वाक्य में कुछ शब्द मिलकर वही काम करे जो अकेला शब्द करता है तो वह शब्दों का समूह है, पदबंध कहलाता है। क्या कह रहा है ये, कुछ शब्द, कुछ पद, वाक्य के कुछ पद मिलकर अगर ऐसा काम करें जो अकेला एक ही पद या एक ही शब्द कर रहा है, तो वो शब्दों का जो समूह होगा ना, वो ही आपका पदबंध होगा। ये तो पदबंध हुई। अब पदबंध आपको समझ में आ गया है तो आगे आपको दिक्कत कुछ नहीं आने वाली है। बात करते हैं पदबंध के प्रकारों की, तो पदबंध के पांच भेद होते हैं दोस्तों। संज्ञा पदबंध, सर्वनाम पदबंध, विशेषण पदबंध, क्रिया पदबंध, क्रिया विशेषण पदबंध।
अब मित्रों यहां पे आपको पदबंध पढ़ रहे हैं तो आपको संख्या का ज्ञान होना चाहिए, सर्वनाम का ज्ञान होना चाहिए, विशेषण का ज्ञान होना चाहिए, क्रिया का ज्ञान होना चाहिए, और क्रिया का ज्ञान दे तो क्रिया विशेषण का ज्ञान हो जाएगा दोस्तों। लेकिन यहां पे मैं इसलिए आपको बोल रहा हूं कि अगर आपको ये चीजें अभी तक पता नहीं है और आपने नॉर्मली इनको पढ़ा है, ध्यान से नहीं पढ़ा है, तो पदबंध टॉपिक के साथ आपके इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी क्या हो जाएंगे, एग्जाम में गलत हो जाएंगे। इसलिए एक बार हिन्दी व्याकरण ट्रिक से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर जाकर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया के वीडियो जरूर देख लेना मित्रों। ट्रिक के साथ हम पढ़ाते हैं। ट्रिक का मतलब यहां पे यह नहीं है कि मैं शॉर्ट में बताता हूं, ट्रिक का मतलब यह है कि एक बार वीडियो देखोगे तो कभी भूल नहीं पाओगे। अब दोस्तों इनको देखते हैं हम। सबसे पहले चलते हैं संज्ञा पदबंध की ओर। संज्ञा पदबंध क्या कहता है हमारा? वह पदबंध जो वाक्य में संज्ञा का कार्य करे संज्ञा पदबंध कहलाता है, अथवा पदबंध का अंतिम या शीर्ष पद संज्ञा, जो शीर्ष शब्द या पद है वो संज्ञा हो तथा अन्य सभी पद उसी पर आश्रित हो तो संज्ञा पदबंध कहलाता है। दोस्तों कहने का मतलब है जो हमें पद या शब्द रेखांकित मिले या लंबा तीन चार पांच शब्द उसके अंदर मिले हमें, या पद तीन चार पांच में पद मिले, और अंतिम जो पद होता है, अंतिम, जी हां यहां पे देखिए सबसे तेज दौड़ने वाला छात्र, अंतिम कौन सा मिल रहा है? छात्र। बाकी यहां पे देखिए ये जो चार है ना, ये चारू के चारू छात्र के ऊपर क्या है? आश्रित है दोस्तों, है ना आश्रित। तो आपको इस छात्र को लेना है, इस छात्र के अंदर क्या है? संज्ञा है ये, सर्वनाम है ये, विशेषण है ये, क्रिया है ये, ये क्या है? जब इसका आपको पता चल गया ना, इसका पता चलने के लिए आपको संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण का जो क्रिया है उनको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। तो संज्ञा पदबंध क्या कहता है मित्रों कि जो वाक्य है आपका उसके अंदर देखिए कि सबसे तेज दौड़ने वाला छात्र, छात्र तक आपको अंडरलाइन मिल रही है ना, छात्र तक आपको क्या मिल रहा है? रेखांकित किया हुआ मिल रहा है। अं-, अंतिम पद कौन रहा, कौन सा आ रहा है आपका? छात्र आ रहा है। छात्र क्या है? संज्ञा है। तो पदबंध कौन सा होगा? संज्ञा पदबंध होगा दोस्तों। मतलब क्या कि वाक्य में रेखांकित पद का अंतिम पद या शब्द अगर संज्ञा है तो वहां पर संज्ञा पदबंध होगा। अन्य उदाहरण और देख लेते हैं। देखिए आसमान में उड़ता हुआ गुब्बारा फट गया, यहां पे गुब्बारा पे आके आपकी जो रेखांकित लाइन है वो रुक रही है। तो गुब्बारा क्या है दोस्तों? आसमान में उड़ता हुआ गुब्बारा, यहां पे इतने पांच जो पद है यहां पे इनको रेखांकित किया हुआ है, लेकिन अंतिम कौन सा है आपका? अंतिम कौन सा है? गुब्बारा है। और गुब्बारा क्या है? एक संज्ञा शब्द है। तो यहां पे कौन सा पदबंध होगा? संज्ञा पदबंध होगा।
चार ताकतवर मजदूर भारी वस्तु उठा ले गए। यहां पे मजदूर के ऊपर आकर क्या रुक रही है? आपकी रेखांकित लाइन रुक रही है। मजदूर क्या है? संज्ञा है, और संज्ञा है तो यहां पे इस वाक्य में कौन सा पदबंध होगा? संज्ञा पदबंध। राम ने लंका के राजा रावण को मारा। यहां पे लंका के राजा रावण, रावण के ऊपर आपकी लाइन रुक रही है, रेखांकित रुक रही है, अंडरलाइन रुक रही है, अंतिम पद है। तो रावण क्या है? रावण एक संज्ञा है, तो यहां पे पदबंध कौन सा होगा? संज्ञा पदबंध होगा दोस्तों। संज्ञा पदबंध समझ में आ गया होगा, नहीं तो फिर सुन लो एक लाइन। अंडरलाइन या रेखांकित वाक्य की अंतिम शब्द अगर संज्ञा है तो वहां पर संज्ञा पदबंध होगा। चलते हैं दोस्तों दूसरे प्रकार की ओर। दूसरा प्रकार है सर्वनाम पदबंध। क्या कहता है सर्वनाम पदबंध? वह पदबंध जो वाक्य में सर्वनाम का कार्य करे सर्वनाम पदबंध कहलाता है। पदबंध है वो अगर सर्वनाम का कार्य कर रहा है तो सर्वनाम पदबंध होगा। पदबंध का अंतिम या शीर्ष पद सर्वनाम हो तथा अन्य सभी पद उसी पर आश्रित हो तो सर्वनाम पदबंध कहलाता है। वही है, जहां पर संज्ञा आ रहा था वहां पर इसमें क्या आ जाएगा? सर्वनाम आ जाएगा दोस्तों। अब इसको उदाहरण से समझेंगे हम, उदाहरणों में चलते हैं। पहला उदाहरण, बिजली सी फुर्ती दिखाकर आपने छात्र को डूबो-, डूबने से बचा लिया। अब दोस्तों सर्वनाम क्या होते हैं? संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द यही होते हैं ना, ये होते हैं। यहां पे अंतिम जो अंडरलाइन रेखांकित है वो कहां पर रुक रही है? आपने पर। आपने क्या है? संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त हुआ है, तो क्या है? सर्वनाम है। सर्वनाम है अंतिम, तो यहां पे पदबंध कौन सा होगा? सर्वनाम पदबंध होगा दोस्तों। बिजली सी फुर्ती दिखाकर आपने, जो यहां पे बिजली सी फुर्ती है ये किस पर आश्रित है? आपने पर आश्रित है, और आपने क्या है? सर्वनाम, तो यहां पे पदबंध सर्वनाम पदबंध। नेक्स्ट में देखो, विरोध करने वालों में से कोई नहीं बोला। यहां पे कोई में आके रुक रही है, कोई है क्या? सर्वनाम। कोई क्या है? सर्वनाम है मित्रों, तो सर्वनाम है तो यहां पे क्या होगा? सर्वनाम पदबंध होगा। और ये बाकी विरोध करने वालों में से, विरोध करने वालों में से ये सभी कोई के ऊपर निर्भर है, है ना दोस्तों, आश्रित है। अगला उदाहरण देखिए, शरारत करने वालों में से कहीं, अंतिम क्या आ रहा है? कहीं।
पकड़े गए। कहीं कहीं क्या है, क्या है दोस्तों? एक सर्वनाम है, तो यहां पे पदबंध कौन सा होगा? सर्वनाम पदबंध होगा। तो जिस प्रकार संज्ञा में अंतिम शब्द संज्ञा होता था, उसी प्रकार सर्वनाम पदबंध में अंतिम जो रेखांकित शब्द है उसका अंतिम पद हमेशा क्या होगा? क्या होगा? सर्वनाम शब्द होगा दोस्तों। आगे चलते हैं तीसरे प्रकार की ओर। तीसरा है हमारा विशेषण पदबंध। क्या कहता है? वह पदबंध जो वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता हो, विशेषण का कार्य करे, विशेषण पदबंध कहलाता है। पहली बात, विशेषण किसे कहते हैं? संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। और जो वाक्य के अंदर पदबंध होगा वो अगर विशेषता बताए ना संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की, तो वहां पर विशेषण पदबंध होगा। पदबंध के अंतिम या शीर्ष शब्द विशेषण हो तथा अन्य सभी उस पर आश्रित हो तो विशेषण पदबंध कहलाता है। उदाहरण में चलिए दोस्तों, यहां पे देखिए, तेज चलने वाली गाड़ियां प्राय देरी से पहुंचती है। यहां पे आपको अंडरलाइन कहां मिल रही है दोस्तों? तेज चलने वाली, यहां पर मिल रही है ना दोस्तों। तेज चलने वाली ये क्या कर रही है? गाड़ियों की एक विशेषता बताई जा रही है। धीमी चलने वाली गाड़ियां, स्पीड से चलने वाली है ना, तेज चलने वाली गाड़ियां। तो यहां पे विशेषता किसकी बताई जा रही है? गाड़ियों की। और विशेषता क्या है? तेज चलने वाली। तो आपको पता चल गई ना ये क्या बताई जा रही है? विशेषता। विशेषता बताई जा रही है, तो विशेषता बताने पर वहां पे कौन सा पदबंध होगा? विशेषण पदबंध होगा। सस्ता खरीदा हुआ कपड़ा अधिक नहीं चलता। सस्ता खरीदा हुआ, सस्ता खरीदा हुआ कपड़े की विशेषता क्या बताई है यहां पे कि सस्ता खरीदा हुआ। तो यहां पे विशेषता क्या है? सस्ता खरीदा हुआ कपड़े की विशेषता बताई जा रही है, तो पदबंध कौन सा होगा? विशेषण पदबंध। अगला देखिए, उसका घोड़ा अत्यंत तेज, सुंदर, फुर्तीला है। घोड़े की विशेषता है कि वो तेज है, वो सुंदर है, वो फुर्तीला है। तो ये क्या बताई गई है? घोड़े की विशेषता। तो पदबंध कौन सा होगा? विशेषण पदबंध होगा दोस्तों। संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण, तीन पदबंध आपके कंप्लीट हो गए। अब चलते हैं चौथे पदबंध की ओर। चौथा पदबंध है आपका क्रिया पदबंध। क्रिया और क्रिया विशेषण पदबंध बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं दोस्तों। आजकल एग्जाम में सबसे ज्यादा इन्हीं से क्वेश्चन आता है। क्रिया विशेषण बहुत सिंपल लगेगा ये तो आपको, क्रिया विशेषण आपकी दिक्कत कर सकता है। वह पदबंध जो वाक्य में क्रिया का कार्य करे क्रिया पदबंध कहलाता। वाक्य के अंदर क्रिया, वाक्य के अंदर काम, अगर वाक्य में आपको काम मिले वहां पर कौन सा होगा? क्रिया विशेषण, सॉरी क्रिया पदबंध होगा। देखिए उदाहरणों में चलते हैं।
पहला उठाइए, वह दौड़ता जा रहा है, दौड़ता जा रहा है, काम कर रहा है, कर रहा है ना काम, दौड़ता जा रहा है। नदी बहती जा रही है, नदी बहती जा रही है, अपना काम कर रही है, बहती जा रही है। वह बाजार की ओर आया होगा, बाजार की ओर आया होगा, तो वो आया होगा तो वो अपना काम कर रहा है। मेरा घर छत से दिखाई दे रहा है, जो मेरा घर है वो छत से दिखाई दे रहा है। अभी यहां पे आपको दो चीजें, पहला तो काम, क्रिया हो रही है, दूसरी चीज जो क्रिया के पद होते हैं, क्रिया के शब्द होते हैं, वो यहां पे आपको मिलेंगे दोस्तों। दौड़ना, बहना, आना, देखना, समझे दोस्तों। अब यहां पे देखिए, वह दौड़ता जा रहा है, क्रिया हो रही है तो दौड़ता जा रहा है में कौन सा क्रिया प-, पदबंध है? क्रिया पदबंध। बहती जा रही है, बहती जा रही है, तो बहती जा रही है में कौन सा है? क्रिया पदबंध है। आया होगा, आया होगा में क्रिया पदबंध है। दिखाई दे रहा है, तो दिखाई दे रहा में कौन सा पदबंध है? क्रिया पदबंध है दोस्तों। तो क्रिया पदबंध में आपको दिक्कत नहीं आएगी मित्रों, क्योंकि क्रिया होगी यहां पे और क्रियावाची जो पद है, शब्द है, वो यहां पे प्रयोग होंगे। अब पांचवां पदबंध इंपॉर्टेंट पदबंध है, इसको ध्यान से समझ लेना दोस्तों, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन इसी से आते हैं। क्रिया विशेषण पदबंध, वह पदबंध जो वाक्य में क्रिया की विशेषता प्रकट करे, क्रिया विशेषण पदबंध कहलाते हैं। विशेषण पदबंध था वो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बता रहा था। क्रिया विशेषण पदबंध है तो ये किसकी बताएगा? क्रिया की विशेषता बताएगा। जहां पर क्रिया की विशेषता बताई जाए वहां पर क्रिया विशेषण पदबंध होगा। उदाहरणों में चलिए मित्रों, पहला उदाहरण, वह बहुत सुंदर नाची। यहां पे देखिए बहुत सुंदर नाची क्रिया हो गई, क्रिया पदबंध है, लेकिन वह नाची, यहां पे तो क्रिया पदबंध है, वह बहुत सुंदर, बहुत सुंदर आपको यहां पे रेखांकित नहीं है लेकिन बोल्ड किया हुआ मिल रहा है दोस्तों, बहुत सुंदर, तो बहुत सुंदर में कौन सा हो गया? क्रिया विशेषण पदबंध हो गया। वह बहुत धीरे धीरे चलता है, उसके चलने की विशेषता है कि वो धीरे धीरे चल रहा है। क्या है? चलने की विशेषता, तो बहुत धीरे धीरे क्या हो गया? क्रिया विशेषण पदबंध। आज मैंने पेट भरकर खाना खाया, आज मैंने खाना खाया, कौन सा हो गया? क्रिया पदबंध। लेकिन पेट भरकर खाना खाया, खाने की विशेषता है पेट भरकर, तो यहां पे कौन सी पदबंध होगा? क्रिया विशेषण पदबंध होगा। आप आराम से बैठकर बातें कीजिए, यह भी तो था ना, आप बातें कीजिए, आप आराम से बैठकर बातें, अब आपको यहां पे विशेषता बातें की कि आराम से बैठकर बातें करो, मतलब विशेषता बताई जा रही है क्रिया की, तो आराम से बैठकर के अंदर कौन सा पदबंध हो गया, क्रिया विशेषण पदबंध हो गया। ये थे हमारे पांच पदबंध, संज्ञा पदबंध, सर्वनाम पदबंध, विशेषण पदबंध, क्रिया पदबंध, क्रिया विशेषण पदबंध। मित्रों अगर अभी तक आपको ये समझ में नहीं आए या कुछ भी दिक्कत है तो कमेंट कर देना दोस्तों, मैं एक क्लास और लगा दूंगा इनकी, लेकिन एक ही उद्देश्य है कि हिन्दी व्याकरण और शिक्षण विधियों का कोई क्वेश्चन आपका कभी गलत ना हो। तो कैसा लगा ये वीडियो एक बार कमेंट जरूर करें सभी साथी। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जिन साथियों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।